सो, बच्चों, मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं जिसमें मैंने ये भी बताया है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है जो अभी से आपको रखना पड़ेगा। इसमें पैनिक होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ, पहले से अरेंज करना बहुत ज़रूरी होता है। वेरिफिकेशन स्टेट काउंसलिंग बोर्ड करवाती है। स्टेट काउंसलिंग बोर्ड, जैसे मैं एग्जांपल दूँ यूपी का, तो आपके काउंसलिंग प्रोसेस से पहले वो एक नोडल सेंटर बनाते हैं। उस नोडल सेंटर पे आप जाके अपने डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई कराते हो। ऑल इंडिया में वो आपको कॉलेज में एडमिशन के टाइम में ले जाना होता है। जब आपका अलॉटमेंट लेटर आ जाता है तो आप वो सारे डॉक्यूमेंट लेके जाते हो। हाँ, ये क्लियर है कि डॉक्यूमेंट मिसिंग की वजह से आपका एडमिशन कैंसिल हो सकता है, तो यहाँ पे कोई कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए। तो ये एक इसेंशियल और बहुत ही निहायत ही ज़रूरी स्टेप्स हो, स्टेप होगा जो आप पहले से रेडी कर लो तो बेटर होगा। तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स, इसेंशियल डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए उसकी मैं लिस्ट बता देता हूं। ये तब जरूरत होगी जब आपको अलॉटमेंट आ जाएगा और आप कॉलेज में जाएंगे एडमिशन लेने अपनी फाइल लेके। यूपी में क्या करते हैं, काउंसलिंग से पहले ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और यही हाल बहुत सारे स्टेट काउंसलिंग में होता है। तो चाहे पहले हो या बाद में हो, आपको ये डॉक्यूमेंट तो चाहिए ही चाहिए। और अगर आपका डॉक्यूमेंट कंप्लीट नहीं है तो जिनके यहाँ पहले चेकिंग होती है वो काउंसलिंग प्रोसेस में पार्टिसिपेट ही नहीं कर पाएंगे, यानी उनको अलॉटमेंट ही नहीं होगा। और जिनका बाद में वेरिफिकेशन होता है वहां पे आपका डॉक्यूमेंट इनकम्प्लीट हुआ तो आपको कॉलेज एडमिशन देने से इनकार कर देगा। तो ये तो हुआ इसका बेसिक। अब मैं आपको बताने वाला हूं कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है। पहले class tenth certificate and marksheet, कुछ कुछ बोर्ड सर्टिफिकेट और मार्कशीट अलग-अलग करते हैं, कुछ कुछ बोर्ड साथ में देते हैं। फिर class twelfth certificate and marksheet, ये भी आ, साथ साथ होता है, अलग अलग हो सकता है, आप चेक कर लो अपने बोर्ड के साथ। NEET का एडमिट कार्ड जो आपको मिला था वहां पे स्टैम्प स्टैम्प लगा होगा अंदर वो। उसके बाद NEET का फॉर्म में जो एक्नॉलेजमेंट मिलता है वो। उसके बाद स्कोर कार्ड 2023 का जो आप सेलेक्ट होंगे और स्कोर कार्ड आपका प्रिंट आउट आपने निकाला होगा वो। उसके बाद seat allotment letter, all India की बता रहा हूँ, उसमें अलॉटमेंट लेटर मिलता है, वो चाहिए होगा। कैटेगरी सर्टिफिकेट, अगर आप किसी कैटेगरी के हैं, जनरल और अनरिजर्व के लिए कोई कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं होता, बाकी सबके लिए कैटेगरी सर्टिफिकेट होता है। उसके बाद एट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, और वही फोटोग्राफ होने चाहिए जो आपने फॉर्म में लगाए थे। उसके बाद प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, मतलब आप हैं कौन भैया? आप driving licence, Aadhaar card, drive और आपका पासपोर्ट, कुछ भी ऐसा सरकारी जो आपको बता सके कि आप वही हैं। और ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट पिछले स्कूल का, अगर आप कॉलेज में पढ़ रहे हैं तो वहाँ का। कुछ लोग कॉलेज वाला हाइड कर जाते हैं, स्कूल वाला ही दे देते हैं। माइग्रेशन सर्टिफिकेट वो स्कूल आपको या जहाँ से आखिरी डिग्री लिया वो आपको प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद गैप सर्टिफिकेट, गैप सर्टिफिकेट आप, आप अगर कोचिंग कर रहे हो, तैयारी कर रहे हो तो एक गैप सर्टिफिकेट बनता है। जनरली आपको कुछ नहीं करना होता, आप सौ रुपये का स्टैम्प पे वो बनवाते हो और जो नोटर नोटरी लोग बैठे होते हैं कचहरी में, तहसील में, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, उनको आप बोल देना कि मुझे गैप सर्टिफिकेट बनाना है, तो अपने आप उनका फॉर्मेट होता है, खटाखट आपको टाइप वाइप करके आपका नाम लेके बना देंगे कि ये बीमारी की वजह से ये वो। <laughs> उसके बाद इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट्स, अगर आप उससे रिलेटेड आपको कुछ आपने आपका कोई एग्जैक्ट सर्टिफिकेट नहीं है तो उसके इक्विवेलेंट, हालांकि ये बहुत कुछ कुछ केसेस में अप्लाई अप्लीकेबल होता है। हेल्थ सर्टिफिकेट कई कई जगहों पे आपका एक वेरिफिकेशन मांगा जाता है कि आपका हेल्थ क्या है। अब हेल्थ यहाँ पे पीडब्ल्यूडी वाले नहीं, पीडब्ल्यूडी पीडब्ल्यूडी यानी पर्सन विद डिसेबिलिटी, तो एक डेजिग्नेटेड सेंटर वो अलॉट करता है, वहां से आपको अप्रूव कराना पड़ेगा कि आप के अंदर वो जो पैरामीटर्स हैं डिसेबिलिटी की वो है कि नहीं है। नॉर्मल आपका एक हेल्थ सर्टिफिकेट मांगा जाता है कि you are fit enough to pursue MBBS as a career, mentally and all. <laughs> तो ये ओवरऑल था, मुझे लगता है कि एकदम क्लियर हो गया होगा। और फिर भी जब अलॉटमेंट लेटर आता है तो उसमें भी बताया जाता है कि आप क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके आओगे, तो ये बहुत बड़ा इशू नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा इस पर एक छोटा सा वीडियो बना ही लेता हूँ। So thank you very much, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Bye bye, take care.